वेलकम स्टूदिया एंट्स देखे थे, शोट फूम की थी कुछ अबरिवेशन iture हमने बनाये थे उनके तो आज हम डिसकस करेंगे पी-ब्लोक-ऐलिमेंट्स की प्रोपर्टीज प्रोपर्टीज और प्री-ब्लोक-ऐलिमेंट्स पी-ब्लोक-ऐलिमेंट्स जो तत्तव है पी ब्लोक के उनके गुन पहली प्रोपर्टी क्या है भई जो पी ब्लोक एलिमेंट है इसमें मैटल्स भी हैं नोन मैटल्स भी हैं और मैटलोइड्स भी है कुछ मैटल है मैटल कम है जो अपना 13th ग्रूप है वो मैटल का है 14th group metaloid है उसमें और आगे लगबग non metal वैसे ये भी discuss करेंगे हमकी top to bottom metallic reactor बढ़ता है left to right metallic reactor घटता है फिलाल के लिए हम property पढ़ रहे हैं तो P block element में metal include होती है non metal include होती है और metalloids include होती है P block elements include metals, non metals and metalloids metal सामिल है इसमें non metals का मिल और metalloids सामिल है उसके बाद second है P block element क्या करती है भई combine करती है दूसरे element के साथ metal भी है इसमें non metal भी है और metalloids भी है metal कैसे combine करेगी भई डोनेट करके electron को non metal कैसे combine करेंगे by accepting electron or metalloids कैसे react करेगी या combine करेगी by sharing of electron हों तो क्या लिखेंगे P block elements combine with other elements by metal है तो losing non metal है तो gaining or end or by sharing of electrons उसके बाद P block elements क्या करते हैं कमबाइन करते है अधर element के साथ या तो lose करके electron को या gain करके या share करके उसके बाद P block element mostly क्या बनाते हैं कोवलेंट compound कोवलेंट compound क्या होते हैं कोवलेंट compound क्या होते हैं जिसमें mutual sharing होती है electron के वह हम को और फी यूनिट में डिसक्स करेंगे 10th class में भी आपको बताया होगा जैसे CH4 है CH4 में के उतर कार्वन के पास 4 एलेक्ट्रोन एक हाइड्रोजन दिता हो एक हाइड्रोजन दिया एक कार्वन ने तब जाके सिंगल बूंड बना वो कोवलेंट बूंड होता है तो जो P block elements है ये क्या बनाते हैं कोवलेंट कमपाउंड प्डिप लोग और एलेमेंट कोवलेंट बनाते हैं कोवलेंट कमपाउंड मनाते हैं लेकिन एक ग्रूप ऐसा है वही जो क्या बनाते हैं आइनिक कंपाउंड बनाते हैं कौन सा है लोजन्स सबसे ज्यादा नॉन मेटैलिक है अपना गुरूप है लोजन सत्रमा गुरूप हावएवार है है लोजन कॉम आइनिक कंपाउंड वो भी किसके साथ है विद दो स्ब्लोक के इलिमेंट थे जो फास्ट और सेग्न गुरूप हूव तो हैलोजन्स क्या करते है कंबाइन करते हैं एस ब्लोक एलिमेंट के साथ क्या बनाते हैं आइनिक कंपाउंड भी अपनी प्रोपर्वर्टी होई नेक्स्ट है अपना व्हाई लिजबह इसके उसके बाद है दी ब्लोक एलिमेंट्स के अपते हैं डी ब्लोक एलिमेंट्स जिसमें डी और्विटल में जाता हो लास्ट इलेक्ट्रॉन डी ब्लोक एलिमेंट्स आर्थोस इन वीच जिसमें लास्ट इलेक्ट्रॉन enters किसमें enter करता हो into the orbital of their penultimate shell penultimate shell का मीनिंग क्यों होता है second to last second last case general electronic configuration से आप पता लगाएंगी the general electronic configuration of D block elements is general electronic configuration 4s 3d 5s 4d 6s 5d तो आप देख रहे हैं एक कम energy level में जा रहा है penalty mate इसलिए word लिखा गया है penalty mate का क्या मेनिंग है second last second last ठीक है समझ में आया होगा भाई ये D block element के होते हैं जिसमें last electron कि इसमें enter करता है D orbital of their penultimate shell general electronic configuration के D block element की NS2 N-1 D1 1 to 10 रटा नहीं लगाना है ठीक है और उसकी क्या थी general electronic configuration S block element की NS1 to 2 भाई आसमें 1 भी हो सकते है alkali metal के case में और 2 भी हो सकते है alkaline earth metal के case में जो P block element है उनकी क्या है थी general electronic configuration NS2 and P 1 to 6 D block element की क्या है NS2 and P NS2 1 to 2 2 नहीं 1 to 2 भाई क्योंकि कुछ element ऐसे भी आइदर खुगा है सित्वाइन CRT में NS2 दिया होगा आपको लेकिन NS1 to 2 क्योंकि कुछ element ऐसे आते हैं जिसमें NS में 1 भी आ सकता है NS1 to 2 N-1 D1 to 10 कौन-कौन से group आते हैं group 3 to 12 are included in deep lock elements group 3 से लेके 12 तक इसमें सामिल होते हैं समझ में आए होगा आप कुछ और बाते भी मैं आपको बताऊंगा फिलाल मैं आपको जो deep lock elements है वो बताता हूँ जो फास्ट आता है सक, सक, टी, वी, कर, मन, फ्री, को, नी, को, जन, यह आपके भाई short form मन करे, दस element आएंगी, ताइंगे तो इन, ज पान, छे, साथ, आट, आट, नहों। दस ठीक है यह गृप हो गया 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th, 8th, 9th, 10th, 11th, 12th आप प्रियोडिक टेबल निकाल के रखेंगे भई इस टोपिक को अच्छे से करने के लिए प्रियोडिक टेबल साथ में रखेंगे वहाँ पे देखेंगे कि कैसे इनकी शोट फॉम बताई जा रही है जो अटोमिक नंबर है ये तो ग्रूप नेम है वही ये ग्रूप नंबर सोरी ग्रूप नंबर है वही थर्ड ग्रूप फॉर्थ ग्रूप फिफ्थ ग्रूप सिक्स्थ ग्रूप सेवन्थ ग्रूप एट्थ ग्रूप नाइन्थ ग्रूप तैंथ ग्रूप ग्रूप और जरा न्वाब मौत तक टी सी टी सी तक रुके रहें रुके रहें ये जरा न्वाब मौत तक रुके रहें पढ़ आकड पढ़े आग कड़ ये उसी गुरूप के सामने है कैल्सियम के बाद आता है ये आप प्रियोडिक टेबल में देखेंगे कैल्सियम के बाद तो इसका अटोमिक नंबर ये तो गुरूप ने मैं वह ये बाद दिया मेरे अटोमिक नंबर ये है 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 ये आता है जो डी ब्ल सेकंड है ये एलिमेंट निम भी आपको बता हूँगा जो ये वाई है ये टीरियम बोलते है इसको इसका अटोमिक नंबर सुरू होता है 39 से 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47 और कैडमियम का कितना हुआ 48 उसके बाद आता है ला थोड़ा नीचे लिखूँगा ला हाफ ता वा रे औस एर पट आओं हग ये अपना नेक्स्ट पीरियड है वई अब एक बाद द्यान रखनी पड़ेगी लेंथे नम 57 इसका 57 अब थोड़ा सा कन्फ्यूज होंगे अगर आप प्रियोडिक टेबल साथ में रखे हुए है तो ये काफी एजी रहेगा वई प्रियोडिक टेबल अगर आपके सामने है कैसे एजी रहेगा आप देखेंगे जो लेंथे नम है लेंथे नम किसके बाद आता है वई बेरियम के बाद बेरियम का 56 होता है लेंथे निम का कितना आएगा 57 अब एक थोड़ी बात और द्यान में रखने पड़ेगी लेंथे नम के बाद आती है लेंथे नोएड सिरीज लेंथे नोएड सिरीज यानि कि डी सोरी एफ ब्लोक एलिमेंट यहां पे चोदा एलिमेंट ऐसे उ कि प्रियोडिक टेबल के और एफ ब्लोक एलिमेंट 17 और फ नहीं आए गा 16 कि हमने स्मय के लेंद आख एलिमेंट 17 जो पूरी periodic table है इसके निच्छे दो period आपको दिये होंगे चोदा चोदा element के वो किसके हैं बाई एफ ब्लोक के हैं तो यहां 57 के बाद 58 नहीं आएगा 72 आएगा क्योंकि बीच में जो 14 element है वो किसके है एफ ब्लोक के हैं और उनको periodic table से separate रखा हुए है सब्सक्राइब है यह अपना थार्ड हो गया फॉर्थ में क्या आता है फॉर्थ में क्या आता है फॉर्थ थोड़ा द्यान से इसको समझेंगे वही थोड़ा सा कॉंप्लिकेशन है यहां पर एक रूफ एक्टीनियम आता है एक रूफ डबल सगी सजी सजी आता है यहां डबल सगी बेहन भी एच बेहन हसे हस मतलबी दोस्त रगू हसे एक मिनट एक रूफ एसी आर एफ रूफ डबल डबी सगी बेहन भी एच हसे एच एस मतलबी दोस्त रगू सुने सीन आएगा बाई यहां ओपर नहीं सियां आप कहीं प्रियोडिक्टेबल में बाई इनकी जगह वो दिये हुए है जो हमने डिसकस किया थे बाई क्या जैसे अन-अन निलीयम यह पड़े थे हमने 110 के लिए कि हम इनके आयूप एसीनियम लिखेंगे यहां पर तो यहां पर 57 किसके बाद आता था यह बेरियम के बाद आप दिखेंगे प्रियोडिक्टेबल में 56 पे क्बेरियम और रहेनियम कितने पह था 88 पे तो यहां पर आएगा 89 89 के बाद यहां भी नब्डे नहीं आएगा विकोज 14 एलिमेंट आर ओफ एफ ब्लोक यह एफ ब्लोक के ऐलिमेंट है तो 89 के बाद 14 आप क्या करेंगे एड करेंगे और आप 14 एलिमेंट जैसे ही आप निकालेंगे 104 पे पहुंच जाएगी बाद 104 105 106 107 108 109 110 110 11 100 यहां तक आएगा वे इसमें अब कहेंगे टोटल तो 118 एलिमेंट है वही आके उसमें भी तो आ जाते हैं यह पी ब्लोक में पी ब्लोक में भी तो चाहेंगे आपके यह लाइग तीस के बाद 31 32 33 34 35 36 36 तक जाती है लाइग अब यह बना है वही अपना तीसरा ग्रूप यह वा ग्रूप टो बोटम होते हैं नौवा दसमा ग्यारमा और बाहरमा अभी मैंने शोट फोर्म नहीं लिखे हैं इनको याद करनेगी वह भी आपके लिखी जाएंगी यह इस तरह से प्रियोडिक टेबल में आपको यह मिलने वाले यह ग्रूप नमबर है थार्ड फॉर्थ इस ग्रूप नमबर है अब पहले की शोट फोर्म बनाते हैं पहले की यह लाइन आप थोड़ी निचे भी ले सकते हैं वह इसको थोड़ा अच्छी तरह से समझने के लिए कंफ्यूज ना हो वह इसमें आप शोट फोर्म भी इसी में लिखे थार्ट फोर्म वैसे आप कुछ भ सक सकेंडियम के लिए सक टी वी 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 है ना वी कर मन फ्री को नी कू जंग शोट फोर्म है सक ऐसे टी टी आई वी कर मन फ्री को नी कू जंग एचन यह की शोटपोन में एसकिए विकर्मन स्क्रीक्स पूजपॉज मैगनीज मेगनीज एमजी मेगनेशियम मेगनेश होता है मेगनीज उसके बाद एफी एफी क्या है आइरन लोहा पर वे शीयो कोबाल्ट-एनाइ निकल ू-उक्ति जेडन, जिंक, उसके बाद हम क्या करेंगे, शोट फोम लिखते हैं, नेक्स्ट की, नेक्स्ट में शोट फोम क्या बनेगी, ज्यान से समझना है इसको, शोट फोम को, और एलिमेंट नेम भी आपको बताया जाने हैं, वैसे आप प्रियोडिक टेबल से विल को लिख सकते हैं, क्या बनेगा इसकी शोट फोम, ये जरा नवाब, नवाब, एन्बी नवाब, मौत तक, मौत तक, रूके रहें, पड़े, आग, कड़, क्या बनेगा, ये जरा नवाब, एन्बी, मौत, तक, रुके, रहे, पड़े, पीडी, आग, कड़, देखो, शोट फोम कुछ भी बन जाते हैं, लेकिन उसमें कुछ अलग जो अपने सब्द होते हैं, वो भी सामिल हो जाते हैं, जैसे और और आगया बीच में, कई संटैस जोड़ने के लिए अपने और लगाया, आप कंफ किया गया है, यह टीरियम, जिर्कोनियम, नियोबियम, मॉलिबर्नम, टेकनीटियम, रुहीनियम, रहोडियम, पलेडियम, सिल्वर, कैडिमियम, ठीक है, उसके बाद शोट फोम आएंगे अपनी, नेक्स जो अपने ऐलिमेंट्स हैं, इसकी शोट फोम क्या बनेगी भई, इ अले हफ एच एफ, ता टीये, वा, रे, औस, एर, पटाउं, हग, ला हफ ता वारे औस, एर, पटाउं, हग, ला, एले, लेंटिन्यम, एच एफ, हफ, एच एफ, हाफ, नियम, ता, टेंटिलं, वा, टंग स्टन, रे, रहीनियम, ठीक है, ओस, ओस्मियम, इर, इरीडियम, पर, पट, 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 प्लेटिनम, आउं, गोल्ड, हग, मरकरी, उसके बाद लास्ट की शोट फोम क्या बनेगी इसकी, इसकी शोट फोम बनेगी, एक रूफ, एक रूफ, डबल, डबल, सगी वेहन, हसे, मतलवी, दोस्त, रगू, सुने, क्या बई, एक रूफ, आर एफ, डबल, डबी, सगी, एफ, जी, बहन, भी, एच, हसे, एच, मतलवी, एमटी, दोस्त, डीटी, रगू, आर जी, सुने, सीय, एक्टेनियम, रदरफोडियम, डुबनियम, सीबोर्गियम, बहोरियम, हैसियम, मेटर नीटियम, धर्म, स्टेडी टर्म, रोंटे जेनम, और सीयन, कोपर, नीशियम, अब आती है बई, जेनरल इलेक्ट्रोनिक कोंफिग्रेशन की बात, इसकी क्या बनेगी, ns2, n-1, d1, d में 1 आएगा, अब d में 1 मैं क्या करता हूँ, हर एक एलेमेंट उपर वाला उठा लेता हूँ, इनकी आपको इलेक्ट्रोनिक कोंफिग्रेशन लिखकर दिखाता हूँ, क्या है इसके लिए, क्या है इसके लिए देखेंगे, scandium, scandium का 21 है बाई, मैं क्या बता रहा हूँ, क्या आती है, जेनरल इलेक्ट्रोनिक कोंफिग्रेशन, ns में आते हैं, 1, 2, 2, 1 भी हो सकता है, 2 भी हो सकता है, n-1, d, d में 1 से लेकर 10 तक हो सकते हैं, तो आप दियान से देखेंगे, इसमें आएगा, d में 1, d में 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, यहां 10 आते हैं, तो सकेंडियम 21, 1s2, 2s2, 2b6, 3s2, 3b6, 4s2, 3d1, देख सकते हैं, 2, 2, 4, 6, 10, 2, 12, 6, 14, 20, 21, तो क्या है इसकी जेनरल इलेक्ट्रोनिक कोंफिग्रेशन, ns2, nhr यहां 3 है, तो n-1, d में 1, इसी तरह से इसमें, d में 2, d में 3, 4, 5, 6, तो यहां प्रियोडिक्टेबल अच्छी तरह से करेंगे, इनकी जेनरल इलेक्ट्रोनिक कोंफिग्रेशन आपको, निकालनी अभी किस गुरूप की कौन सी आते हैं, देखो यह 10 इलेक्ट्रोम दिये हूंगा है न आज के लिए इतना ही, थैंक यू